चाइना अचालक साउट चाइना सी में पडोसियों से भिड़ रहा है भारत के साथ एक्दम से विवाद मोलज किया है माउंट एवरिस को अपना बता कर निपाल को भी लाल आंखी दिखा रहा है अमुबेश जो कर सकता था चाइना कर रहा है लेकिन सवाल खना होता है कि चाइना अचानक ऐसा क्यों करने लगा है तो दोस्तों एक्सपर्ट्स मान रहें कि ये विनाशकाल में चाइना की उल्टी बुद्धी का परिणाम है भारत और चीनी सिनाव के बीच लद्धाफ में जड़ब हो चीन की बॉखलाहट के तौर पर देखा जा रहा है और माना जा रहा है कि COVID-19 का प्रकोप कम होने के बाद चाइना से करीब एक हजार कम्पनियां दूसरे देशों में पलायन कर सकती है लहाज़ा एक सोची समझी रणीती के तहट कोरोना महामारी के दौर में भी चाइना अपने परोसी देशों के साथ सीमा विवाद बढ़ा रहा है यूकि महामारी में कमी आने के बाद चाइना को निवेशकों के परोसी देशों में पलायन का डर है और उसी से ड्राइगन अंदर खानी बॉक लाया हुआ है यानि ऐसे हथकंडे अपना कर कम्पनियों को बाहर जाने से रोपने की कोशिश में जुटा हुआ है चाइना की हरकत की पीछे निवेश कोने का डर अगर चाइना की इस हरकतों को समझने की कोशिश की जए तो अपनी सेना का इस्तेमाल भारत, इंडोनेशिया, वियतनाम, ताइवान और मलेशिया के खिलाफ विसले कर रहा है क्योंकि उसे पता है के एशिया में कोई अन्य ऐसा देश नहीं है जहां निवेशक जाबा है चाइना में काम कर रहे हैं, एक हजार कंपनिया, कई देशों के साथ बाचीत भी कर रही है पिछले तीन सब्ताहा के दोरान लद्दाख और सिख्यम में चीनी सेना ने जड़ा पौर, गालवान नदी के करीब भारतिये और चीनी सेना के बीच तानातरी देखी गई हाला कि दोनों देशों के सैनिकों के बीच विवादित सीमा पर कभी कभार जड़ा कोती रही है, लेकिन एक ही वक्त में दो राज्यों के सीमा के खरीब चीनी सेना की हरकत असा मानने इस बात का भी शक है कि विवादित लिपुलेख दर्रे के करीब सड़क पर नेपाल के साथ विवाद को भी पेचिंग का मौन समर्थन साउट चाइना सीमें चीन की नौसेना ने आखरमक अभ्यास किया चीनी तट रक्षकों के हमले में वियत नाम की मचली मारने की एक नाउध वस्त हो गई इसके लाबाद चीन का टोही जहाज इंटोनेश्या के करीब देखा गया थी कम्पनियों को लुभा रहे हैं भारत और वियत नाम भारत चीन की सीमा पर इस अखरमक्ता को उसके यहां से निवेश किसकने का डर माना जा रहा है एक हज़ार कम्पनिया कोविड-19 के प्रकूप पे कमी आने के बाद चीन से अपना कारूबार समेट कर भारत और अरन निवेश करना चाहती हैं और वे इसके लिए इन देशों से बात भी कर रही हैं चीन से बाहर निकलने वाली कम्पनियों के लिए भारत बहतर महौल मोहिया करानी के तैयारियों में जुटा हुआ है इसके लावा वे अतनाम के पास पहले भी बाजार पर कबजा करने का हुनर रहा है चीन से निकलने वाले निमेशकों के लिए इंडोनेशिया भी एक बेहतर जगह हो सकते है इंडोनेशिया सरकार में चीनी फिशिंग कंपनियों के अपने नागरिकों के साथ गुलामों वाला वेभार के निंदा की है चीनी कंप्रियों के खराब वेभाद के कारण इंडोनेशिया की तीन लोगों की मौद भी हुई है इस मुद्दे की कारण चीन और इंडोनेशिया के बीच तनाव और बढ़ सकता है सूत्रों ने बताया किस तरह के दबाव के रनीती बनाकर चीन खुद को ही परेशानी में डाल रहा है क्योंकि दुनिया अब पेचिंग पर निर्भरता कम करने के रनीती की तरफ देख रही है साउथ चाइना सी में बढ़ा तनाव चीन के दक्षिन चीन सागर में ताईवान के नियंतरन वाले दोंगशा द्वीब समूँ पर खबजा करने का युद्धा भ्यास करने का आईलान करने के बाद तनाव और पढ़के आ है अब ताईवान ने घोशडा की है कि वो जून महीने में फाइरिंग का अभ्यास करेगा ताईवान ने कहा कि इस अभ्यास के दौरान दोंगशा द्वीब समूँ पर मोटार और मशीन गन पोजीशन की परक की जाएगी दोंगशा द्वीब समूँ में एक द्वीब और दो पोरल रीफ है इसके दो किनारे हैं ताईवान ने इससे नेशनल पार्क को भोशित कर रखा है इसने पहले आए ख़बरों में कहा गया था कि चीन की प्यूपल्स लिबरेशनार भी अंगस्त महिने में साउग च्वाइनासी में व्यापक पैमाने पर लाननिंग का अभ्यास करेगी ये एक तरीके से दोंगशा द्वीब पर कबज़ा करने का छद्म अभ्यास होगा ताइवान ने मजबूत के अपने द्वीब की सुरक्षा जापान की क्योदो नियूज एजनसी के मुदाबिक प्यले के लाननिंग एकसरसाईस को दक्षिन थेटर कमान के ओर से आयूजित किया जाएगा और इसमें बड़े पैमाने पर पानी और जमीन दोनों पर चलने में सक्षम, ओवरक्राफ्ट, हेलिकॉप्टर, मरींग शामिल होगे इस बीच ताइवान ने चीन की किसी भी दो साहस का जवाब देनी के लिए दोनशाद द्वीब समूह पर पोस्ट गार्ड की दो स्कॉडर तैनाद कर दी है इसके रावा 20, 40, 81 और 120 एमेम के मोटार भी द्वीब समूह पर तैनाद किये गए है साथी पैदल जेना के लिए जरूरी उपकरण भी पोस्ट गार्ड को दिये गए है यही नहीं द्वीब समूह पर सैने प्रतिष्ठानों को उन्नत किया गया है ताइवान सरकार ने कहा है कि चीन की कबजे की किसी भी प्रयास का जवाब देनी के लिए निगरानी और खूफिया गतिविधियों पर विशेश ध्यान दिया जा रहा है साथ चाइना सी में क्या है चीन की चाल दरसल चीन ने कोरोना वाइरिस के खिलाफ जंग पर बढ़ात हासिल कर ली है और अब अपना ध्यान साथ चाइना सी की तरफ लगा रखा है चीन वहाँ अपना स्टैन ने जाल बिछा रहा है चीन की हरकतों को देखते हुए अमेरिका ने भी इलाके में अपने तीन युद्ध कोद भेजे हैं इसके बाद भी इलाके में तनाव की स्थिती पैदा हो गई है और माना जा रहा है कि चीन साथ चाइना सी से पेट्रो क्यामिकल्स और अने मिनरल निकालना चाहता है और इलाके में एक न्यूकलियर रियक्टर भी बना सकता है पिशेशग्यों का मानना है कि साथ चाइना सी पर युद्ध के हालात पैदा हो सकते हैं जिसे युद्ध में चीन, अमेरिका और रूस शामिल हो सकते हैं, उधर चीन के रक्षम अंति जनरल वईफ अंगे ने कहा कि अगर अमेरिका के तरफ से युद्ध के हालात पैदा किये गए, तो पेचिंग हर कीमत पर लड़ने को तैयार है। जक्षिन चीन सागर वैश पिकर्च में वस्था के लिए काफी महत्तुकून हैं, यहाँ दुनिया का सबसे महंगा शिप इंगलेन हैं। हर साल इस रास्ते से 3.4.5 का व्यापार होता है। ब्रचेन का 12 फेसी समुद्री व्यापार यानि कि 97 अरब डॉलर का निर्यात आयात इसी शेत्र से होता है।